हेलो गैस तो कैसे हैं आप सब उम्मीद हैं आप सब खरीयास से होंगे तो दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको वाटसब गोड कुछ ऐसे फीचर्स के बारे में बताऊंगा जो आप डेली लाइफ में यूज़ करते हैं इसके लिए वीडियो को एंड तक पूरा देखियो अगर जैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं जिससे आपको अपरे मुबैल में कोई और वाटसब नहीं भरना पड़ेगा और एकी वाटसब पर आप दो से तीन अकाउंट चला पाओगे तो अब चलते हैं सेकेंड फीचर की तरफ तो सेकेंड फीचर इसका यहां पर आपने अपनी लैंग्वेज में कोई भी मैसेज टाइट कर लेना है यहां पर आपको translate का option मिल जाते हैं आपने उस पर tap करना है tap करने के बाद आप उसको किसी भी language में translate कर सकते हैं इसका जो third feature है वो बड़ा ही जबदास्त है यहां पर आपको ऊपर एक बलब का icon देख रहे हैं tap करने के बाद आप सोच रहे होंगे कि message send नहीं हुआ इसके नीचे एक और icon आपको देख रहा है बहुंग वाला तो आपने इस पर tap करना जैसे ही आप tap करेंगे तो यह सब message send हो जाएंगे तो आप लोग देख सकते हैं कि यह message send हो रहे हैं तो दोस्तों आप लोग भी इस तरह का अपनी चैट में animation लगाना चाहते होंगे जो इसका next feature है तो इस feature को लगाने के लिए आप तो चैट में animation लगाने के लिए यहाँ पर आपने WhatsApp effect में आ जाना है WhatsApp effect में आने के बाद यहाँ पर आपको option दिखेगा chat list animation आपने इस पर tap करना और यहाँ पर आपको different animation मिल जाते हैं जो animation आपको पसांद हो आपो वाला animation यहाँ पर लगा सकते हैं और यहाँ पर आपको ऊपर एक और animation मिल जाते है view page transformer animation आपने इस पर tap करना और यहाँ पर कोई भी animation लगा लेना है तो कुछ इस तरह का आपका इनिमेशन देखने को मिल जाएगा तो ये थे आज के वाटसेप गोड़ की फीचर जो मैंने आपको बताए वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को जरूर सबस्क्राइब कर दीजिएगा तो मिलते हैं किसी नेक्स वीडियो में तबते के लिए अलाव भी